सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने ICICI bank के क्रेडिट कार्ड बिल को कैसे पे कर सकते हैं अपने I mobile पे एप्लीकेशन के थ्रू, जो कि आज की इस वीडियो में आपको step by step full process बताऊंगा कि आप अपने ICICI bank के क्रेडिट कार्ड का बिल कैसे पे कर पाएंगे। सो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो है प्रेस कर देना। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम।
तो गाइस, आपको अपने ICICI bank account के क्रेडिट कार्ड बिल को पे करने के लिए सिंपल से आपको अपने I mobile पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एंड गाइस, जैसे ही आप I mobile पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो सिंपल से इधर पर आपको लॉगिन हो जाना है। एंड गाइस, जैसे ही आप इधर पर लॉगिन हो जाते हैं, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, आपका अकाउंट नंबर वगैरह शो होने लगता है। एंड जैसे ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इधर पर आपको क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस क्रेडिट कार्ड पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके क्रेडिट कार्ड का नंबर दिखा दिया जाता है एंड नीचे साइड पर आपको व्यू डिटेल दिखा दिया जाता है एंड उसके नीचे साइड पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सबसे पहला स्टेटमेंट, मैनेज और साथ में पे बिल का ऑप्शन सामने ही आपको देखने को मिल जाता है। इस पे बिल वाले ऑप्शन पर सिंपल से आपको क्लिक कर देना है।
सो गाइस, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। आपका अकाउंट नंबर दिखा दिया जाता है, आपका इधर पर क्रेडिट कार्ड नंबर दिखा दिया जाता है और करंट आउटस्टैंडिंग और साथ में लास्ट बिल ड्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, मिनिमम ड्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अदर अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो करंट आउटस्टैंडिंग में मेरा एक बिल पड़ा हुआ है जो कि छः सौ छियासठ रुपीज़ पड़ा हुआ है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड इधर पर आपको payment mode one time select कर लेना है एंड रीमार्क में आपको ऐड कर देना है कुछ भी और साथ में इधर पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक कर देते हैं तो ये सर्चिंग लेगा एंड सर्चिंग लेने के बाद जो आपका क्रेडिट कार्ड बिल होगा वो इधर पर सक्सेसफुली तरीके से पे हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो गाइस, जिस तरह से आप बड़ी आसानी से अपनी क्रेडिट कार्ड बिल को पे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो है।